नमशकार डीवी नियूस में आपका स्वागत है इस्राइल पर हमास के अटेक ने दुनिया को सकते में डाल दिया था भारत ने ऐसी कोई हरकत आतंकी ना कर सके इसके लिए सुरक्षा एजंसियों पर अलट जारी कर दिया है आपको बता देते हैं पहली बार कश्मीर पुलिस ने आतंकीयों के हम दर्दों की निगरानी करने के लिए खास तकनी का इस्तमाल किया है तो वहीं सीमा पार्ट से आतंकीयों के साजिश को फेल करने के लिए ड्रोन से कड़ी पहरेदारी की जा रही है बता दे कि इसराइल में हमास के सरफ्राइस अटेक के बाद बौर्डर पर भारत भी सतर्क है साथ आक्टूबर के आतंकी हमले के बाद जमू कश्मीर में सुरक्षा पर निगरानी अब पहले की मुकाबले कहीं जादा बढ़ा दी गई है एक तरफ भारत बौर्डर पर सतर्क हो गया है तो दूसरी और आतंकी के समर्थकों को लेकर भी सचेत हो गया है आतंक बाद से जुड़े केस में ऐसी आरोपी जो जमानत पर जेल से रिहा हुए हैं उन लोगों पर अब जमू कश्मीर पुलिस खास निगरानी कर रही है इसके लिए उन पर अब सेटेलय्ट से नुदर रखी जा रही है जानने की ऐसे आरोपी जो जमानत पर रिहा हो रही है उन पर एक खास तरीके का GPS लगाया जा रहा है यह GPS आरोपियों के पैरों में एंकलेट के रूप में पहनाया जा रहा है मतलब आतंकवादियों के समर्थक जेल सरीहा होने के बाद जहां कहां जाएंगे यह GPS ट्रेकर सारी जानकारी जमू कश्मीर पुलिस के पास पहुँच जाएगी यहां तक कि अगर इसे खोलने की कोशिश की गई तो इसकी जानकारी भी पुलिस के पास पहुच जाएगी यानि टेरर लिंक का अब कोई आरोपी गायब नहीं हो पाएगा आतक कि आरोपियों के निगरानी के लिए इस तरह ट्रेकिंग सिस्टम का इस्तिमाल करने वाला जमू कश्मीर देश का पहला राज्य है देश में इससे पहले आरोपियों के लिए GPS एंकलेट का इस्तिमाल कभी नहीं किया गया अभी तक इस तरह के GPS ट्रेकिंग डिवाइस का स्थिमाल अमेरिका, ब्रिटैन, आस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड में होता आया है जहां जमानत या फिर पैर रोल पर छूटे आरोपियों और नजरबंदी के आरोपियों के ट्रेकिंग के लिए इसका स्थिमाल किया जाता है